वहीं कई राज्यों में वैक्सीन की कमी के बीच Gujarat में बड़े पैमाने पर वैक्सीन लगाई जा रही है लोगों को। Gujarat के 10 जिलों में 18 से 44 साल के बीच के लोगों को रोजाना वैक्सीनेट किया जा रहा है। सरकार ने तय किया है कि राज्य के सभी जिलों में 18 से 44 साल की उम्र के लोगों को टीका दे दिया जाएगा। हमारे सहयोगी पूरब पटेल की रिपोर्ट देखिए।
से बचने के लिए अब वैक्सीन ही मात्र एक उपाय है, तो सभी सरकारें जो है वो वैक्सीनेशन पर जोर दे रही है। इस वक्त हम अहमदाबाद में हैं। अहमदाबाद में यहाँ 18 से 44 साल के बीच में जिनको अपॉइंटमेंट मिली है उनका वैक्सीनेशन हो रहा है। हर रोज़ यहाँ पर 200 लोगों को वैक्सीनेशन दिया जा रहा है, वैक्सीन दी जा रही है। इस वक्त हम अहमदाबाद के ऐसे ही एक सेंटर पर मौजूद है। आप देख सकते हैं कि कई लोग यहाँ पर टीका लगवाने के लिए पहुँचे हैं, तो ये हम कह सकते हैं कि ये गलत नहीं होगा कि लोग अब ज़्यादा अवेयर हो गए हैं और लोगों को ये भी लग रहा है कि एक वैक्सीन ही ज़रिया है कोरोना से बचने का। Gujarat सरकार ने ये ऐलान किया है कि आने वाले एक महीने तक पूरे राज्य में 18 से 44 के बीच के जो लोग हैं उनको टीका लगने की प्रक्रिया ज़ोरों शोरों से शुरू हो जाएगी। फ़िलहाल जो है ये प्रक्रिया सिर्फ राज्य के 10 ही ज़िलों में शामिल है और बताया जा रहा है कि जब ये प्रक्रिया पूरे राज्य में शुरू होगी तब करीब रोज़ाना चार से साढ़े चार लोगों को टीका लग पाएगा। आप देखिए यहाँ पर कई सारे नौजवान और कई सारे लोग जो है वो टीका लगवाने के लिए पहुँचे हुए हैं, अपनी अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे हैं कि आखिरकार उनका नंबर आ जाए। कुछ लोग हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। सर, कब से बैठे हैं आप?
मुझे हो गया पौना घंटा हो गया।
आपको स्लॉट मिल गया है, अपॉइंटमेंट मिल गई है?
अपॉइंटमेंट मिल गया है। अभी नंबर आएगा तब लगाएँगे।
ठीक है, देखिए अपॉइंटमेंट मिल गया है, अब नंबर आएगा। यहाँ पर इंतज़ार कर रहे हैं, कुछ और लोग हैं, उनसे बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं कि सर आप कब से बैठे हुए हैं? नहीं बोलना है, चलिए ठीक है। और देखिए लोग बढ़ चढ़ कर इस वैक्सीनेशन महोत्सव में हिस्सा ले रहे हैं। हम ये कह सकते हैं कि सर आप कितने बजे से बैठे हैं?
हम नौ बजे ही आए थे।
अपॉइंटमेंट सही तरह से मिल गई या कुछ दिक्कतें आई?
हाँ नहीं पाँच बजे ट्राई करा था एक मिनट लगा और इमीडिएट अपॉइंटमेंट मिला था सुबह नौ बजे का। अभी फिफ्टी वन नंबर है तो तेरह चौदह अठारह तक तो आ ही गया है तो पंद्रह बीस मिनट लगेगा। व्यवस्था अच्छी है तो अच्छा ही है सब कुछ।
बिल्कुल, देखिए बड़ी ही आसानी से इनको अपॉइंटमेंट मिल गया है। तो जैसे जैसे जो वैक्सीन के जो डोज है वो सरकार के पास बढ़ रहे हैं, वैसे वैसे लोगों को अपॉइंटमेंट भी बड़ी ही जल्दी से मिल पा रही है और लोग ये समझ चुके हैं कि अब वैक्सीन ही एकमात्र ज़रिया है कोरोना से बचने का। अहमदाबाद से हेतल खत्री के साथ पूरब पटेल, न्यूज़ नेशन।